थानेसर ब्लॉक समीती के पूर्व अध्यक्ष देविद्याल शर्मा जी ने हमारे साथ बाचित में अपने ब्लॉक के विकास कारियों को लेकर बहुत बड़े-बड़े दावे किये हैं। इनहीं दावों की सत्यता जानने के लिए हम पहुँचे हैं थानेसर के गाव घराणसी में और यहें से शुरू होगा मिशन रियालिटी चेक का। तो चलिए देखते हैं कि जो दावे देविद्याल शर्मा जी ने किये हैं क्या वो वाकई सच हैं। देविद्याल शर्मा ने ब्लॉक के हर स्कूल में किताबें भेजी, पेजल की व्यवस्था की, सडकें बनवाई और साथ हिस साथ कुछ ऐसे भी कारे किये जो वर्षों तक याद रखे जाएंगे। आनों हलके के विकास के लिए विधायक और सरकार के सहयोग से उन्होंने उम्मीद से कहीं ज्यादा कर दिखाया। अब मिलेंगे ब्लॉक समीती थानेसर के पूर्व अध्यक्ष पंडित देविद्यार शर्मा से और चानेंगे कि आखिर राजनीती की साब सीड़ी के खेल में रहे इतनी बुलंदियों तक कैसे पहुंचे। नमस्कार, Be Positive News पर आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ नेहा शर्मा। आज हमारे साथ मुझूद है थानेसर ब्लॉक समीती के पूर्व अध्यक्ष देविद्यार शर्मा जी जो आज खुद जनता के सवालों का जवाब देंगे। देविद्याल जी, Be Positive News पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है। हर्याना सरकार ने भी और सेंटर ने भी इतनी गरांट दी है कि च्यार गुना गरांट बठा दी है। और इससे हमने सबसे पहले गाउं में गली में अंधेरा था, लाइटे लगवाई हैं और जहां बिजली को विश्ता नहीं थी, सोदर लाइटे लगवाई हैं। रस्ते खेतों में इतने कच्चे पड़े थे कि किसान अपना घास लेकर बारिश बनिया सकते थे। हमने बहुत खेतों में रास्ते पके करवाई, गलीयां पकी करवाई, गाउं में चुपालों का बहुत काम करवाई हैं। पानी के टेंककर नहीं थे, पाणी गाउं में पानी का ठेंकर दिल्वाई हैं। इस चितने विकास हमने करवाई है, इतने पहले कभी विकास नहीं। तो देविदियल जी जैसे कि आपने बताया कि आपने काफी विकास कारें अपने ब्लॉक के लिए किरवाये और आपको सरकार की तरफ से काफी funding भी मिली और सरकार का जो ध्यान था वो ग्रामिन विकास के लिए काफी ज़्यादा था और विधायक सुभाश्चुदा के साथ आपके मधूर संबंद भी रहे तो क्या कितना फाइदा मिला आपको इन मधूर संबंद होगा अपने ब्लॉक के लिए देखे इतना भाइदा इन मधूर संबंद कर मिला है हमारे गाओं में जब से गाओं बसा है विभिन शरकारी आई जितना आज तक हमारे गाओं में नहीं लगा था विधायक जी ने पांच सालों में पूरे जब से भारत हर्यान आजाद हुआ हर्याना बना था उससे भी ज्या में हर जाथी के जबाल जबनए गड़ियां नाड़े कुछ भी इतना विकाष इन पांच सालों में क्राए हैं पहले इतना कर दियतegं कभी नहीं हुआ प्राइट बिजिली विश्ता भी नहीं थी वहामने सोरूरूजागी लगवाई थी उसके बाद जहां गरीब बस्ति हमने जादा काम किया है जहां नाडियां कची पोड़ी थी गड़ियां कची पड़ी और उनमें बिजली भावजाती थे और पंखे ने चलते हमने बहुत सो पालों में डबल बैटर के इन वाटर लगवाई है अब उनमें दिन रात लोग बैठते हैं और अरम करते हैं तो देवी दियाल जी जैसा कि आपने बताया कि आपने पांस सालों में अपने ब्लॉक के लिए काफी कारे किये हैं काफी विकास करवाए हैं जिनमें की आपने वाटर कूलर्स लगाए गाव में सड़के बनवाई लाइट्स लगवाई ओपन जिम बनवाई काफी कारे आपने करवाया, तो आपकी नजरों में ग्रामिंड विकास के लिए सुच्छ पानी, सड़ के इन सब चीजों का क्या महत्व है, कितना महत्व है? देगे सबसे अच्सी बात है दो सवस्ता के लिए पाणि के लिए हम ने जो लाश्ण में गणिया मनाई है उन्हें पाणिक अंदरगाय डाली है और पाञी के पाई भी साथ में डाले है कि सुध पानि मिले और गणियों में गंदगी ना फाले सबस्ता सबसे पहला काम है सबस्ता जरूरी है तो देवी दियाल जी आपने ब्लॉक के परते गाव में और अपनी पंचायतों में किताबे जो हैं वित्रीत की तो कितना फाइदा मिला इससे गावालों को देखिए मेरे 100 गाव में 100 स्कुलों में हमने लाइवरेरी की कि बच्चे यहां स्कूल के टाइम भी पढ़ें और इसकूल के टाइम जिसको पढ़ना चाहे कि स्कूल टाइम के बाद भी पढ़ें तो उन किताबों से जो मास्टर थे हुनों ने बहुत धन्यवाद किया यह ऐसे ग्यान की किताब में और बहुत अच्छे-ची किताब में तो देवीद याल जी एक पॉलिटिशन के लिए एक राजनितिग्य के लिए महत्वकांशी होना बहुत जरूरी है तो ऐसे में आपका अगला कदम क्या होगा राजनिती में? देवीद याल जी एक आखरी प्रश्ट में आपसे करना चाहूंगी क्या सत्ता में भागेदारी, पाकर, सफलनेता बनना या फिर जनता के दिलों में अपनी जगा बनाना क्या एहम है आपके लिए? देखिए सत्ता गानासा इतना अच्छा नहीं है जनता के दिलों में जगा बनानी अच्छी बात है और यही मेरे मकसद है मैं पिछली बार मेंबर पंचायद था मेंबर पंचायद होते हुए भी इतने लोग मेरे पास आते से काम के लिए मैं किसी से काम के लिए मैं किसी के 12 मेरे सब्सक्राइब मैं था सफुंग जड़ा किसी बीजा किसी के लिए काम गया किसी से पचास पचास पचा तेल नहीं दिला तक डिलवाया और कहीं थोच को रात को भी फोन कर दे कि हम बीमार हो गये मालेजा उसको राउत को भी देखे जंता को zooming करतें हैं कि नहीं में कुछ सोल करते हैं और और हमारे विधायक जी भी ऐसे नेक इनसान है जो सायद हर्यान में ही ऐसे कोई अमेल नहीं होगा जिसके पास चैर चैर पांस-पांस पीए है 20 घंटे में किशी मलब 20 घंटे ऐसे जाते हैं जिसमें कोई भी समस्चा लेक राए कोई पेए कोठी बैठा है कोई सरकता से बैठा है और विधायक जी बैठे है उनका पुतर विधायक जी चंडीर अनुका पुतर साहिल सुदा है कि मैडम है किशी भी डेथ में नहीं जाना तो कुछुक दुख में कोई भी ऐसा नहीं छोड़ते और 24 गंटे लगों कि इतनी सेवा करते हैं साइध है हर्याने में ऐसा कोई अमले होगा जो 24 गंटे लगों के लिए इतनी सेवा करते हैं और यही कारण है कि 25 चीजल से कमैटी में बेटे हैं, एक बार बना कर बुध दुबारा कोई सर पन्च वर पंच नहीं बनाता। पत्चीज साल से बैटे है, रिकार्ण है, शाइद हर्याने का हिया है कि लगातार 25 साल से और दो बार से विधायक बन रही हैं और मैं तो कहता हूँ कि भगवान ने सदा सदा के लिए विधायक और उस सभी और उन्चे पद्द मिले जो कि जनता की और जादा से वक्त तो देविद याल जी क्या हम ये माने कि आपके आइडियल सुभार्श चुदा जी है देखिए बिल्कुल सही है मैं तो खेतों में काम करने वाड़े का अदमी था कभी सोचा नहीं था कि चेर्मेनी का चुनाव लड़ूँगा पिछली बार गाउन नवारें जब्रश सी मेंबर बना दिया और विधायक जी ने मुझे सर्व समती से चेर्मेन बना दिया ये चेर्मेन बना विधायक जी की देना और उनके कामों को देखकर ही मेरे मेरे में जागा कि ये पूरा रात दिने सेवा करते हैं तो मैं भी जरूँए इनकी तरह ही ऐसी लोगों की सेवा करूँ कि लोगों के सुख दुख में हाथ मुटो हूँ देवी दियाल जी बी पॉजिटिव न्यूज से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मैं रूँदी चेर्में तो अभी आपके साथ थे थानेसर ब्लॉक समीती के पूर्व अध्यक्ष देवी दियाल शर्मा जी क्या देवी दियाल शर्मा को दुबारा से चुनाव लड़ना चाहिए आपकी राय क्या है आप कमेंट करके जरूर बताईए और इस पोस्ट को ज़ादा से ज़ादा शेर जरूर कीजिएगा और जुड़े रहिएगा बी पॉजिटिव न्यूज के साथ